तो हेई गाई जीब फिर साब सबी कमिस्टर व्यास के अंदर स्वागेतर आज मैं एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ मेरी और निल पतेल की बिगनिंग की स्टोरी एक्जाकली हुआ क्या था बहुत ही एक्साइटिंग होगा आप मैं से बहुत सारे लोगों के लिए एक मोटिवेशन हो सकता है अगर आप ब्लॉगिंग की जड़नी स्टार्ट कर रहे हैं या फिर ऐसी बहुत सारी टेक्निक सीख रहे हैं लेकिन उसका एक्जिक्यूशन नहीं कर रहे हैं पूरा ब्लॉगिंग सिखना चाहते हैं और अगर आप उस बैल आइकन को हीट करें ताकि फ्यूचर के किसी वीडियो को आप मिसने करेंगे चलता डेक्स्टॉप की स्क्रीन पर शुरुवात करते हैं वह मोटिवेशन स्टोरी जो आप सब बहुत सारों के जिंदगी बदल सकते हैं सो हम लोग आ चुके डेक्स्टॉप की स्क्रीन पर जो लोग हैं मुझसे जुड़े हुए हैं वरी लॉंग टाइम से अगर उनको पता होगा गाइस तो मेरा जो पहला ब्लॉग था यहां पर बैकलिंक्स और उसकी बहुत सारी अर्निंग्स होती हैं गैस पूस की अर्निंग किसी दिन के बारे में भी बात करेंगे वेब साइट पर अभी भी सो से जादा पोस्ट लिखे हुए हैं जहां पर 50-60% कॉंटेंट अभी भी क्रिप्टो करनसी का ही हैं तो यह थिया मेरा पहला ब्लॉग अभी बात करते हैं मैंने बिगनिंग के अंदर क्या किया निल पतल क के साथ मेरा क्या हुआ सारी चीजा मैं आज इसे डिसक्स करने वाले हैं यह स्टोरी है गाईज बाक इन ये नवंबर 2018 जब मैंने पहली बार मेरा ब्लॉग स्टार्ट किया mrvsidea.com वो ब्लॉग जो स्टार्ट किया गया था गाईज वो ब्लॉगर में चालू किया था that was the free platform उस ताइम नया नया था मुझे वर्डप्रस के बारे में कुछ नहीं पता था मैंने ज्यादा स्टड़ी की थी SEO के बारे में but not talked about WordPress और ब्लॉगर तो मैंने ब्लॉगर से मेर दिन में AdSense का मुझे approval मिलता है तो चले काई जब बात करते हैं उस टाइम हुआ क्या तो उस टाइम जब आप बहुत सारी टेक्निक सीख रहते हैं मैं भी खुछ सीख रहा था email marketing के थ्रू email outreach के बारे में कि आप लोगों से कैसा connect कर सकते how exactly you can grab the attention of the people जो आपकी industry के अंदर most popular हैं उस टाइम मैंने एक recently एक post लिखा guys और वो जो post था वो यह था जहां पर आज भी मेरी वही date इसको मैंने कभी update ही नहीं किया सिखाए देख सकते हैं आपकी actually वहाँ पर search volume नहीं आता आप कैसे find out करें उससे keyword research कैसे करें so this was all part of my learning जो मैंने पीछले तीन मेने की planning में सिखा था उसकी basis पर ये मेरे beginning के वह 8-10 post में से एक था जिसके बाद मैं एक adsense के लिए अप्रोल के लिए भी ज़्यादा जब इस पूरे post को लिखा गया guys तो इसमें से मैंने कुछ other suggestions दिये थी का आपको keyword का ratio तो मिल जाएगा Google keyword planner से लेकिन अगर आपको SEO के लिए जानना है guys तो आपको एक tool use करना चाहिए and the tool was Ubersuggest तो यहाँ पर इस post को जैसे आप scroll down करेंगे 10 points के बाद में मैंने यहाँ पर tool को include किया जिसका नाम था Ubersuggest देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी है यहाँ पर तो यह जो टूल जब मैंने include किया और उसी टाइम में सीख रहा था जैसा beginner का mindset रहता है मुझे backlink चाहिए तो मैंने का कि if you found this relevant तो please give me the backlink और उनका reply नहीं आता है और I think एक दीन के बाद में ऐसा कुछ मुझे reply आता है और something kind of that और वो मुझे लिख करके बेजता है it was a nice article anyways I have to find out I mean a lot but it was a nice article तो मैंने उनको बला कि sir if you really like it then if you are not linking it somewhere please share it on your social media sit मैंने ये कहा if you can give me a credit please share it to social media that will make my day ये चोड़ा सा statement मैंने उसे email पर reply किया या फिर वो पहले email बोड़ी मैंने लिख लिया था कि ये content है if you like it please link it otherwise share it on your social media that will made my day kind of that मैंने इस email को draft किया और उनको बेजा और जो मैं बेजता हूँ guys तो ये particular email जो होता है Mr. Neil Patel जैसे कि आप देख सकते है जेन 13, 2019 ये मेरे beginning के दिन थे 2018 के शुरुआती दो मेने के अंदर मैंने ब्लॉग को मूग किया था वर्डप्रेस पर 2019 में देख सकते हैं या पर Twitter पे मेरा जो post मैंने पब्लिश किया था यही वाला था और यही मैंने बाई email उनको भेजा और same day को guys Mr. Neil Patel इसी post को उनके Twitter handle पे share करते हैं I mean कि उन्होंने मेरा content लिया वहाँ पे link paste किया और लिखा ओपर 10 hex to use Google Keyword Planner tool for keyword research और जैसे ही यहाँ पे share करते हैं now I will go through and will tell you कि जैसे आपने सुना है कि मेरा पहला blog successful रहा बहुत सारा traffic आने लगा इनिशली डेस के अंदर तो चली अब चलते है Google Analytics में यह था पहला blog mrvsidea.com और यहाँ पर देख सकते हैं शुराति के दिनों में there was no traffic in the first one or half month उस ताइम मुझे analytics के साथ भी link नहीं किया था मैं बहुत सारी चीज़े सीख रहा था and then दीरे दीरे आपर traffic की शुरुआत होती है देख सकते हैं तब भी beginning के अंदर within two months के अंदर मुझे 200-300 यहाँ तकी कभी-कभी 400 page views एवरी डेस आते तो और mostly US और UK का traffic हुआ करता था तो यहीं से मुझे motivation मि और इसी तरह से करता गया करता गया और यह था जैन 13 का टाइम जब Mr. Neil Patel में मेरे post को share किया and उस दिन मेरी site पर पहली बार 900-plus page views आया and that actually gave me the motivation इस तरीके से जब मुझे feel हुआ कि नहीं यह चीज़ काम करती है और यहाँ पर देख सकते है guys तो यह थे मेरी life के वो booster जिन्हों अने blogging की journey में मुझे inner fuel देया इसके बाद देखता है इसके बाद दीरे-दीरे blog और बढ़ता गया little bit down, up, down, up यहाँ पर मैं सीखता गया और इसी की case studies में आपके सामने लाता गया और यह मेरा पहला successful blog था जिसके शुरुआत मैंने back 2018 के अंदर की मैंने लोगों से contact किया जो मैंने सीखा उसको execute किया, तो moral of the story guys यहाँ पर है कि मैंने क्या किया, I have learned a lot of thing, और मैंने इसको execute किया, मैंने उस time पढ़ा email outreach कैसे किया जाता है, मैंने उस time पढ़ा आप अच्छे लोगों से कैसे social signal के थुरू आपकी साइट पर traffic ला सकता है, I just experimented that part and यहाँ पर वो trigger हुआ, वहाँ से traffic है, I got confidence और यही videos में channel पर बनाते गया, मेरे blogs grow होते गया, तो मतलब यहाँ पर point of the story यह है कि जो आप सीख रहे है, start executing that part, अगर आप execute नहीं करेंगे, you will never ever get success, similarly इसी चीज़ को लेकर कि बहुत सारे हमारी user है, जैसे SEO tools है, यहाँ पर मैंने 70 से जादा beginner के लिए जो मेरे tool को बारे में लिखते है, उनकी site पे, और मुझे वो post based है, I am sharing it somewhere, तो इसी तरी के साब किसी भी industry का कोई blog बना रहे है, किसी भी particular चीज में काम कर रहे है, start doing execution, जो आप execute करेंगे, उसी से आपको results आएंगे, otherwise there will be no results, so this is the beginning and how I got connected with him, और obviously एक beginner के लिए जो आप किस industry में and when you connect with such people, जो इंडिस्टी के अंदर already reputed person है, तो you will obviously get motivated, इसके बाद मैंने ऐसा कुछ किया नहीं, but this was the beginning and how I started my journey, so I hope guys ये वीडियो आपके लिए motivational लगा होगा, अगर ऐसे stories आप और जानना चाते है, देरे देरे मेरे बारे में समझना चाते है, और बहुत सारे insights को जानना च शेयर किया है, और यहां पर हमने 10,000 से जादा लोग है, तो अगर आपने अभी तक हमारे Facebook ग्रूप को जॉइनने किया है, ब्लॉग को जॉइनने किया है, फ्री as you के टूल्स को यूज ने किया है, use it, this can really really change your blogging journey, और आप फ्री में बहुत सारा keyword research और बहुत सारी चीज़े article spin और बहुत सारी long keyword suggestions, बहुत सारे टूलियां पर मैंने add किया जो आपकी help कर सकते हैं, I hope guys कि आपको इस वीडियो से कुछ अच्छा और innovative और something really really motivational idea मिला होगा, आज के लिए इतना ही, और फिर मिलेंगे वीडियो के अदर तब तक के लिए, जैहिन, जैभारत!